Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BYJU'S KCA CLUB CHAMPIONSHIP T twenty के जो मैच होने वाला है यहाँ से master cricket club versus BK fifty five के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं एक बार के कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको वही करना है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगे। इसके साथ साथ मिलेगा आपको यहाँ से ई सी एस टी टेन का वीडियोज़, इसके साथ साथ मिलेगा आपको यहाँ से शारजा टी टेन के वीडियोज़, और आगे भी बहुत अच्छी टूर्नामेंट शुरू होने वाली है, सारे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से telegram channel से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। ऐसे I P L की भी पूरी अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो टेलीग्राम से जुड़ना बेहद इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बात करें इस मैच की तो ये मैच दोपहर में एक बजे सनातना धर्मा कॉलेज ग्राउंड अलापुझा में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखो ये यहाँ से मैंने एक बजे मेंशन किया है, लेकिन कभी-कभी ये मैच जो है यहाँ से डेढ़ बजे भी होती है, तो थोड़ा बहुत time upper up and down हो सकता है। कभी-कभी ये लोग लेट भी चालू कर सकते हैं, तो हो सकता है यहीं पर भी मेंशन हो गया टाइम, यहाँ से एक वन थर्टी भी हो सकता है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन <laughs> ये मैंने आपको पहले बता दिया। पिच रहेगा वही सनातना का धर्मा कॉलेज ग्राउंड अलापुझा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो ऐसे बॉलर्स को काफ़ी हेल्प करती है। जो भी अच्छे बॉलर्स है ऐसे बहुत अच्छे परफॉर्मेंस देते हैं। अभी तक देखा हमने कि बहुत सारे बॉलर्स ने ऐसे चार चार विकेट निकाली हुई है, तीन चार पाँच, हर एक मैच के अंदर एक आधा बॉलर्स यहाँ से चार या पाँच विकेट निकाल लेता है। तो यहाँ से बॉलर्स के लिए काफ़ी अच्छी पिच है। साथ में यहाँ से स्कोर भी होता है, यानी कि दो बार अभी तक दो सौ के प्लस भी स्कोर बन चुका है। तो एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ चालीस के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है, इससे प्लस भी हो सकता है और कभी-कभी टीम जल्दी भी निपट सकती है, यहाँ से नब्बे अस्सी रन के भी आसपास खत्म हो सकता है मैच। पिच रिपोर्ट के सॉरी चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो सोलह मैचेस खेले गए, जिसमें से तेरह बार यहाँ से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है। बात करते हैं यहाँ से मास्टर सीसी की, यानी कि मास्टर क्रिकेट क्लब की। तो दो मैच खेली, दोनों मैच यहाँ से जीत के आ रही है विष्णु राज और यहाँ से बी आर कोन्नुमेल। तो विष्णु राज यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से एक अच्छी विक होने वाली, इनको लेके जा सकते हो। ओपनिंग के साथ यहाँ से दोनों ही मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस भी दिया है, तो इनको ट्राई कर सकते हो। देखो इस मैच की बात करें तो आपके पास विकेट कीपिंग सेक्शन में चार ऑप्शन रहने वाले और बहुत ही कंफ्यूजन भी रहने वाली है और बहुत ही रिस्क भी रहने वाले है कि कौन से प्लेयर को आपको लेके जाना है। लेकिन बेस्ट चॉइस मुझे यहाँ से विष्णु राज लगी, तो मैं शायद विकेट कीपिंग में विष्णु राज के साथ जा सकता हूँ। आर कुन्नुमल लास्ट मैच में हमारी पंट पिक रह गए, पहले मैच के अंदर आठ रन पे आउट हो गए थे, लेकिन फिर भी हमने उनको अपनी टीम के अंदर ट्राई किया था। लास्ट मैच में काफ़ी कम सिलेक्शन था और सिक्सटी फोर रन की पारी खेली, तो एज अ प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। ओवरऑल रिकॉर्ड्स देख सकते हो आप, उनचास के एवरेज से अठारह मैच के अंदर छः सौ अड़तीस रन किए, तो एज अ प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इनको लेके जा सकता हूँ मैं। कृष्णा प्रसाद ने भी लास्ट मैच के अंदर पच्चीस रन किए, इससे पहले पाँच रन किए, लेकिन एक बार फिर से इनको भी ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड्स उनके काफ़ी अच्छे, करीबन बयालीस के एवरेज से तीन सौ अस्सी रन किए बारह मैच के अंदर, तो इनको जरूर ट्राई करना है। बात करते हैं यहाँ से सीजोमन जोसेफ की, तो ये हमारे लिए एक बार फिर से ग्रैंड लीग हो या पंट प्लेयर साबित हो सकता है। इवन मैं इनको स्मॉल लीग में भी कैप्टन या वाइस कैप्टन करके जा सकता हूँ। टीम की कैप्टनशिप करवा रही है, ऐसे सात मैच के अंदर बारह विकेट है, लेकिन पिछली दोनों ही मैच के अंदर विकेट्स नहीं मिली उनको। बैटिंग से भी ऊपर आ रहे, परफॉर्मेंस बिल्कुल नहीं, लेकिन फिर भी इनके ऊपर एक बार फिर से मैं भरोसा कर रहा हूँ, क्योंकि प्लेयर्स काफ़ी बढ़िया है, ऐसे बहुत बार अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए मैंने उनको देखा हुआ है, तो इसके लिए एक बार फिर से मैं इनके ऊपर भरोसा कर सकता हूँ। इवन कैप्टन या वाइस कैप्टन करके जा सकता हूँ, जो कि बहुत ही रिस्की रहने वाला है। अनंदा कृष्णन जे की बात करें तो पहले मैच के अंदर फोर्टी सिक्स रन जरूर किए, लेकिन दूसरी मैच की बात करें तो चार रन किए और एक ओवर की गेंदबाजी करते हुए विकेट्स भी नहीं मिली। तो एक बार फिर से आप अगर लेना चाहो तो ले सकते हो, सेफ पिक हो सकती है, ज़्यादातर जनता इनको लेके आ सकती है, लेकिन परफॉर्मेंस की बात करूँ तो मुझे यहाँ से थोड़ी बहुत डाउटफुल लगे, तो मैं शायद इनको अपनी स्मॉल लीग की टीम के अंदर लेके ना जाऊँ। तो आप अगर सेफ जाना चाहो तो उनको जरूर लेके जा सकते हो। भरत सूर्या, तो ये भी आपको दिखेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, इनका नाम दिखेगा, लेकिन इनका भी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है। छठे नंबर पर बैटिंग करने के लिए आए थे, दो रन किए थे दूसरी मैच के अंदर, पहली मैच के अंदर तैंतीस रन की अच्छी पारी खेली थी, तो ट्राई कर सकते हो, इनको भी ट्राई कर सकते हो, ये भी एक दूसरी ऑप्शन है। आप ऑप्शन गिनते जाइए, मैं आपको बताते जा रहा हूँ। दो ऑप्शन तो मैंने बता दिया आपको। पहला विष्णुराज, जो कि दोनों ही मैच के अंदर बीस और उनतीस जैसा स्कोर किया हुआ है। यहाँ से भरत सूर्या ने पहले मैच के अंदर तैंतीस किए, दूसरे मैच के अंदर दो रन किए। यहाँ से केविन पीटर ऑस्कार, प्लेयर्स काफ़ी बढ़िया है, ऐसा करीबन इक्यावन की एवरेज है, कभी भी अच्छा स्कोर कर सकता है, मैंने लास्ट मैच के अंदर भी बताया था, लेकिन बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है। ऐसा सातवें नंबर पर बैटिंग करने के लिए आया था, पहली मैच के अंदर सात रन किया, दूसरी मैच के अंदर छत्तीस रन किया। देखो यहाँ से इनको अगर ज़्यादा नहीं, यहाँ से तीस पैंतीस बॉल भी अगर खेलने को मिल जाते तो यहाँ से बहुत अच्छा स्कोर करते हुए नजर आ सकते हैं। तीस पैंतीस बॉल मैंने थोड़े बहुत ज़्यादा बोल दिए <laughs> मुझे पंद्रह से बीस बॉल ही खेलने के लिए बोलना था, क्योंकि ऐसे सातवें नंबर पर बैटिंग करने के लिए आए तो अच्छा स्कोर कर सकता है, ऐसे इनको ट्राई कर सकते हो। वाइकास Vaishakh Chandran very important pick रहेंगे। पहली मैच के अंदर चार विकेट निकाली, दूसरी मैच के अंदर एक विकेट निकाली। तो पहली मैच के अंदर चार विकेट निकाली यहाँ से वैशाख चंद्रन ने, तो दूसरी मैच के अंदर चार विकेट निकाली यहाँ से फजील फानुस ने। तो दोनों ही यहाँ से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी डिफरेंशियल वे में आप इनको ट्राई कर सकते हो विश्वेश्वर सुरेश को, क्योंकि ये बंदा जो है डेथ ओवर्स वगैरह में गेंदबाजी करता है। हालांकि विकेट उनको दोनों ही मैच के अंदर नहीं मिली, लेकिन डिफरेंशियल वे में या फिर यहाँ से ग्रैंड लीग वगैरह में चार मेंबर पाँच मेंबर वाली टीम बनाते हो तो यहाँ से विश्व ए सुरेश को लेके जा सकते हो।
गोकुल गोपीनाथ की बात करो तो दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकालते आ रहा है तो ये भी एक अच्छी पिक बन सकते हैं आपके लिए। डिफरेंस डिफरेंशियल वे में नहीं, अभी तो ज़्यादातर जनता इनको लेके भी आ सकते हैं तो इनको आप लेके जा सकते हो। स्टार्टिंग ओवर से ऐसे एफ फानुस और वी सुरेश स्टार्ट करेंगे और डेथ ओवर्स में ऐसे एफ फानुस जी गोपीनाथ ने लास्ट मैच के अंदर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की थी, लेकिन सुरेश भी आ जाते हैं डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करने के लिए। ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रख के चलना है। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। ये बंदा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ऐसे पद्मापन अगर खेलता है तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी पिक रह सकता है, इनको लेके जा सकते हो। बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है। ऐसे के के जयेश एक अच्छी पिक बन सकते हैं, यहाँ से ए जी अमल एक अच्छी पिक बन सकते हैं, यहाँ से पल्लम अनफल एक अच्छी पिक बन सकते हैं। तो इनमें से कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा। तो बाकी बात करते हैं हम लोग यहाँ से बी के फिफ्टी फाइव लगता है ए के ए के फिफ्टी सिक्स ए के छप्पन, दो मैच खेले जाते एक जीत के आ रहे एक मैच हार के आ रहे हैं। उमर अबू बेकर की बात करें तो सत्ताईस मैच के अंदर करीबन उनतीस के छः सौ तिरानवे रन है और पहली मैच के अंदर बाईस रन भी किया। तो एज ए प्लेयर मैं एक बार फिर से इनको लेके जा सकता हूँ क्योंकि बैटिंग सेक्शन से एक अच्छी पिक मिलने वाली है आपको। बाकी वरुण नायावर थोड़े से ओके ओके पिक रहेंगे, बैटिंग ठीक ठाक कर लेते, तीस की एवरेज है, लेकिन पिछली दोनों ही मैच के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया है। वैसे ज़्यादातर जनता इनको लेके आने वाली है, तो आप भी अगर सेफ जाना चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी मैं शायद इनको मेरी स्मॉल लीग की टीम के ना अंदर जगह ना लो, इनको जगह ना मिले मेरी स्मॉल लीग की टीम के अंदर, लेकिन प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है, तीस की एवरेज है, कभी भी बड़ा स्कोर कर सकता है। तो यहाँ से Salman Nizar very important pick रहेंगे आपके लिए बैटिंग सेक्शन से, ये अच्छी पिक रहने वाले हैं, इनको ज़रूर लेके जाइएगा। बाकी मन्नम बेथ सिरुप को बात करो तो दोनों ही मैच के अंदर चार चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की, हालांकि विकेट उनको एक भी मैच के अंदर नहीं मिली, लेकिन बैटिंग से भी चौथे नंबर पर आ रहे हैं, तो इनके ऊपर एक बार भरोसा कर सकते हो। अपनी टीम के अंदर जरूर उनको लेके जाना है। Akshay Chandran very important pick रहेंगे, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए सबसे बेस्ट चॉइस यहाँ से अक्षय चॉइस अक्षय चंद्रन ही रहने वाले हैं, क्योंकि पहली मैच के अंदर तीन विकेट निकाली है, दूसरी मैच के अंदर दो विकेट निकाले, साथ में फिफ्टी एट रन का स्कोर भी किया था। तो एज ए प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कभी भी आपको दो तीन विकेट के साथ में लेते हुए नजर आ सकते हैं। नीरज कुमार ओके ओके पिक रहेंगे, बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, ऐसे धीरज प्रेम का भी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, तो ये भी आपको दिखेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में। तो एक और चॉइस हो गई, यानी कि तीन तो मैंने बता दिया ऑलरेडी, और चौथी भी शायद आ गई होगी, लेकिन मैं, मेरा ध्यान नहीं रहा होगा शायद, तो देख लेते हैं, लास्ट में बात कर लेते हैं, इसके चलता लास्ट में करते हैं। एम टी मोहम्मद फैजल को आप लेके जा सकते हो, दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकालता हुआ आ रहा है, तीन तीन ओवर्स की गेंदबाजी करता है, लेकिन विकेट दोनों ही मैच के अंदर निकाली है, तो इनको लेके जा सकते हो। वैसे अहमद फर्जिन ने लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाल दिए, इनको ट्राई करना है, इनको जरूर मेरी टीम के अंदर मैं लेके जा सकता हूँ। वैसे भी चौबीस मैच के अंदर चालीस विकेट निकाले हुए, तो एज अ प्लेयर काफ़ी अच्छी पिक रहने वाले हमारे लिए। शाहिद शिपी डिफरेंशियल वे में ट्राई करना है इनको, ग्रैंड लीग वगैरह में या फिर रिस्की वगैरह खेलते हो तो ट्राई करिएगा, क्योंकि प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है। ऐसे तीन मैच के अंदर छः विकेट है, दोनों दोनों मैच की बात करो तो ओवर्स पूरी करवाइए, तो इनको डिफरेंशियल वे में ट्राई कर सकते हो। आफरीद केटी ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है और ऐसे ओवर सिर्फ एक ही करवाई थी, तो फिर बहुत रिस्की रहने वाले हैं।
स्टार्टिंग ओवर्स में ऐसे ए फर्जिन और ऐसे शाहिद सीपी स्टार्ट करेंगे। डेथ ओवर्स में ए फर्जिन, ऐसे शाहिद सीपी और ऐसे एम सिरूप आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं अभी हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से चार ऑप्शन है आपके लिए विकेट कीपिंग में, वी नाया वी नायावर, यहाँ से बी सूर्या एम और यहाँ से डी प्रेम। तो चारों ही के प्लेयर्स में मैंने डीपली वहाँ पे मैंने बता दिया था आपको कि कौन से प्लेयर को आपको लेना है, तो अपने अकॉर्डिंग चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी मैं जाऊँगा यहाँ से वी राज के साथ। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो मैंने ऐसे एस निजार को लिया है, आर कुन्नूमेल और ऐसे ओ ओ अबू बकर को लिया है। आप अगर चाहे तो या सेफ जाना चाहे तो ओ अबू अबू बकर की जगह पर यहाँ से आनंदा कृष्णन जे को ले सकते हो, लेकिन मैं ऐसे इनके साथ ही जाऊंगा। मुझे लग रहा है कि आज एक बड़ा स्कोर कर सकता है मेरे गट फीलिंग के अनुसार। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे ए चंद्रन यानी कि Akshay Chandran very important pick रहेंगे, ऐसे एम स्वरूप और यहाँ से एस जोसेफ को मैंने एक बार फिर से लिया हुआ है, जो कि बहुत ही रिस्की है, लेकिन फिर भी इनके ऊपर मैंने भरोसा किया है। एम स्वरूप को मैं लेके जा रहा हूँ। बाकी बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो वी चंद्रन यहाँ से ए फर्जिन, एफ फानूस और यहाँ से जी गोपीनाथ को मैंने पिक किया है। बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है, कुछ चेंजेस करना चाहो तो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। वी एस सुरेश को ट्राई कर सकते हो क्योंकि ये बंदा कभी भी आपको दो तीन विकेट एक साथ में लेता हुआ नजर आ सकता है। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम रहेगी कि कैप्टनशिप मैंने दी वही है यहाँ से अक्षय चंद्रन को और वाइस कैप्टनशिप यहाँ से एस जोसेफ को दी है, जो कि बहुत ही रिस्की है। तो आप अगर रिस्क लेना नहीं चाह रहे, सेफ जाना चाह रहे, तो यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की बात करो तो कैप्टन तो ए चंद्रन बराबर ही है, लेकिन वाइस कैप्टनशिप के तौर पर आप किसको ट्राई कर सकते हो, यहाँ से वी चंद्रन को ट्राई कर सकते हो। ये एक सेफ चॉइस रहने वाला है आपके लिए, लेकिन मैं अभी इनके साथ ही जाऊंगा। लेकिन याद रही ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगा टेलीग्राम में। फाइनल लाइन के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। लेकिन याद रहे यहाँ से करीबन 1450 के आसपास आपको सब्सक्राइबर दिखेंगे, वही चैनल को ज्वाइन कर लेना क्योंकि हमारे नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल भी बने हुए हैं। बाकी यहाँ पर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।